हमारे रहते आप बेरोजगार क्यों है सरकारी नोकरी की सबसे अच्छी त्यारी सबसे अच्छे अध्यापत सबसे कम सी अर्याना का नमबर वन कोचिंग सेंटर आईसे नमस्कार मैं उप्रमोद और आप देखना सुरू कर चुके हैं इस वक्त मैं पंजाब विधानसवा चुनाओ कवर करते हुए हलका लंबी के गाउं कंदुखेडा में हूँ और कंदुखेडा का नाम लेते ही उस संगर्ष की कहानी ताजा हो जाती है जो 1986 में किया गया इस गाउं की तरफ से और आज भी गाउं के लोग ये बताते हैं कि 1986 में जब हरियाना और पंजाब चुकि ये गाउं है वो हरियाना पंजाब और राजस्थान की सीमा पर बसा हुआ है इस गाउं से करीब एक किलो मेटर दूर ही सीमा लगती है जहां पर हरियाना पंजाब और राजस्थान हरियाना की बात करें तो गाउं जोता वाली यहां पर पढ़ता है पंजाब का ये गाउं है कंदु खेडा और राजस्थान के भी गाउं है यहां से करीब डेड़ किलो मेटर दूर पढ़ते हैं तो इस कंदू खेडा में 1986 में यानि कि 36 साल पहले आंदोलन लड़ा गया और उस वक्त चुंकि हर्याना और पंजाब में ये समझोता होने जा रहा था कि चंडीगड है वो पंजाब को दिया जाए और हर्याना मांग रहा था पंजाब के करीब 108 सो से जादा गाउं थे जो हिंदी भाशी गाउं थे जहां पे हिंदी भाशा बोली जा रही थी और फजिलका और अभोर शहर उसको लेकर के कंदू खेडा है वो ये खहूंगा कि ढाल बना उन गाउं की क्योंकि इस गाउं में जो है पंजाबी बोलने वाल मनिकाली दल की सरकार में सुर्जीत सींग बरनाला यहां पे मुख्य मंतरी थे और कैप्टन अमरेंदर सिंग है उस वक्त क्रिश्य मंतरी थे तो उस वक्त यहां पे कैप्टन अमरेंदर सिंग और शिरो मनिकाली दल के साथ साथ जो है प्रकास सिंग बादल भी उस वक्त यह कि वो हर्याना में रहना चाहते हैं या पंजाब में रहना चाहते हैं यानि कि हिंदी भाषा और पंजाबी भाषा तो उस वक्त इस गाउं के तिरानमें परसेंट जो लोग है वो पंजाबी भाषी मिले यानि पंजाब में उन्होंने सैम्ती जताई जिसके बाद जो है ये इ हुआ हैं उनको नोक्रियां देंगे गाउं की गाउं में जो है अब स्कूल है वो अप्ग्रेड बार्मी तक का हालां कि स्कूल उस वक्त बनाया गया लेकिन तमाम सुविधाएं हैं वो गाउं के लोगों को अब तक नहीं मिल पा रही है ओ एक सो आट पेंड़ दो चाहर सी इति बड़ी मंत्री सी है TRANSPORT मंत्री बादल हं तो हर्दी पिंदर सिंह थ ट्रानसपोर्ट मंत्री साथ क्विसमाशी चहां। यहां पकंदू ख़ड़े विच वड़ना और एक सारा काय देतागी सारी फोर्स पंजाब दी भी होर्स टेटन दी ला दिती गई ते कैप्टन अब लिंदर सिंग खेती बड़ी मतर शी उन्हादी जोटी ला दिती गई इसी भी एप इंड कंदू खेडा जे चला गया ते अपना एक हिस्सा कट्टा जाना पंजाब पूरा हिस्सा कट्टा जाना बाग बहुत सी अप पंजाओ खेती है तो फिर उसमें फिर क्या निरना क्या हुआ उसमें फिर आठ आठ दास दिन चलिया एशंगर चलिया फिर इनने वीडियोग्राफी ऐसे तरह करी कार कर गया चुले चुले ते जाके रेकनु पुच्छा भी तुक पंजाब चरहना के हर्याने जाना उस वे परिदे तरनम्य प्रसेंट पाशा भूली गई पंजाबी ते बाकी बोली गई हिंदी यानिकी फिर के पंजाब ने रहे गया ची करबानी देखिक लो सरकारा ने साड़ी पौक्षपडलक परताल वारी वारी सरकाराइं याँका वारी ओरी वारी न अग्रस दिव्याई उन सब्सक्राइब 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 पर उन सरकार नू पता लगा फिर उत्तो नम्हुगाई सरकार दुजी पीया पिया लगा जार कर की थी फिर रही सारे जी एह हुए अख्या जिए पिंजाब चरवांगे बोलांगे अबाकी जी नसानु जिनियां मंगा अख्या जी नाक्या मुंदेल हमां गे तड़ी आस बता जी साथे रहा क्या बनामा वाड़ा दोद प्राद आड़ा वो सानु काखी निजिता लिए मुंदा साथा एक रिय बादर साहरे पांज मेरामो कुमंधर रहा जी आप शाथे पेंड़ था कीता उल्ता साथे पेंड़ था पंज ने कि पांज ने कि अद बुगाई बात कार स कुछ नहीं को पूद में बयुक्षाइब भाई हुए हुए धी जना कोई ना कोई भी होश्पिटल कुछ भी है एक स्कूल जरुब है कि अपर स्कूल का स्वी फ्लेग लगे खूजर कोकोई कोई पर जिनी करवान निया जी कोई दिता नहीं नहीं केप्टन साहब ने गोदले आशी पेंडे ओन लेक्षिन भी पिछे लड़े लड़े लंबीतों सब्सक्राइब ते ओधो आधे शीविचलों जेता हारो जिमें होई पसी डवालमेट करांगे पर उस्तों बात अनुने ज़ा पर जाए ना पोच्छ परताल की थी बने की नहीं बने ते साधे इत्य प्रकास यह बादला यह सीया में पांजबर रहे यह जोली पिंडादे साब नाब कास होया है पर आईना कोई लाग निसानू मिले आउना तो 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 लेगा है डिस्पैंसरी ओशोटी जी जी कदी ड़ पर जाए जो है धाल बना और उन गांजब और हर्याना के समझोते को लेकर के कुछ गाओं देने की बात आई तब यह गाओं जो है धाल बना और उन गाओं गाओं जो सो से ज़्यादा गाओं थे वो जो है पंजाम में ही रहे पाए तो यह कह सकते हैं और क्योंकि जो सीधे तोर पर उस वक्त जब यह मोर्चा चला तो करीब पांच दिन तक हतियार बंद समर्थक जो है दोनों ही राज्यों के जो बड़े नेताओं के साथ यहां प इस वक्त अदा किया था लेकिन आज भी गाओं में जो है सरकारी सुविधाएं गाओं के लोगों को नहीं मिल पा रही हैं तीन परदेशों की सीमा पर यह गाओं इस्तत है और स्री मुक्त सर साहिब का वह गाओं जो 1986 में हिंदी और पंजाबी भासा पर यहां पर सरह हुआ जो गंदू खेडा गाओं है तो इस वीडियो में सिर्फ इतना ही लगाता हमारे स्ताब बने रही है और इस वीडियो को जादा से जादा शेर जूर कर दीजिए ताकि तमाम लोगों तक कि यह जानकारी पहुंचे बहुत बहुत शुक्रिया ठीक है